नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल कॉन्सेप्ट Class में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करेंगे रेलवे ग्रुप डी की एग्जाम के लिए आपको कौन-कौन सी बुक्स पढ़ना है जिससे आपका सिलेक्शन बहुत ही आसानी से हो जाए। अगर आप वाकई में रेलवे ग्रुप डी की प्रिपरेशन की तैयारी सही तरीके से कर रहे हैं तो केवल और केवल आप इन चार बुक्स के जरिए आसानी से ग्रुप डी में सिलेक्शन पा सकते हैं। तो सबसे पहले अब हम यहाँ पर बात करें तो मैथ की बुक्स की बात करें, गणित की, तो अगर आप गणित की बुक से पढ़ना चाहते हो तो आर एस अग्रवाल की जो है वो बेस्ट बुक है, क्योंकि आर एस अग्रवाल की जो बुक है इसमें आपको क्वेश्चंस के साथ साथ प्रैक्टिस करने के लिए भी बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे और लगभग लगभग आर एस अग्रवाल से ही रेलवे के एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हालांकि गणित में ऐसा होता है कि क्वेश्चंस की जो डिजिट है वो चेंज हो जाते हैं, हालांकि क्वेश्चंस जो होते हैं वो सेम टाइप के होते हैं। तो अगर आपको वाकई में गणित अच्छे से पढ़ना है तो आप आर एस अग्रवाल की बुक से पढ़ सकते हो। ये तो हो गई आर एस अग्रवाल की बुक की बात। अब हम यहाँ पर बात करते हैं विज्ञान की। तो अगर आपको, जैसा कि आप सभी को पता है कि रेलवे की जो एग्ज़ाम है इसमें जो है साइंस के क्वेश्चंस भी बहुत ज़्यादा पूछे जाएंगे। तो अगर आपको साइंस के क्वेश्चंस पढ़ना है तो आप क्या है कि ये जो स्पीडी है रेलवे की, इसमें आपको वन लाइन क्वेश्चंस मिल जाएंगे और जो सिलेक्टेड क्वेश्चंस है जो एग्जाम में आने जैसे होते हैं वही क्वेश्चंस इसमें मिलेंगे। लेकिन आपको एक बात ध्यान रखना है कि जो नया एडिशन है इसका, जो उन्नीस सौ बावन से दो हज़ार सत्रह वाला, वो ही एडिशन आपको परचेस करना है। उस एडिशन में क्या है कि कुछ नए क्वेश्चंस भी इंक्लूड हुए हैं। ये तो हो गई यहाँ पर सामान्य विज्ञान की बात। अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं जीके की। तो जैसे बहुत से स्टूडेंट मेरे यूट्यूब चैनल पे भी कमेंट कर रहे थे कि सर जीके आएगा या नहीं आएगा एग्जाम में, तो जीके जो है डेफिनेटली एग्जाम में पूछा जाएगा, क्योंकि इससे पहले जो 2015 की एनटीपीसी की जो रेलवे की एग्जाम हुई थी उसमें भी सिलेबस में जीके का नहीं दिया था, लेकिन जीके का जीके पूछा गया था। तो आप अगर जीके पढ़ना चाहो तो रेलवे की जो सामान्य अध्ययन है इसमें भी आपको अच्छे से जीके मिल जाएगा। लेकिन आपको अभी इसको क्या है कि नया वाला जो एडिशन है वो ही परचेस करना, जिसमें क्या होगा कि करंट अफेयर भी अपडेट हो जाएगा। और करंट अफेयर तो आप या तो मोबाइल से भी पढ़ सकते हो, नेट से भी पढ़ सकते हो या बुक से भी पढ़ सकते हो। तो ये तो हो गई यहाँ पर सामान्य अध्ययन की बात। अब हम यहाँ पर बात करते हैं रीजनिंग की। तो रीजनिंग के लिए जो बेस्ट बुक है वो है लूसेंट की बुक, क्योंकि इसमें आपको सारे के सारे ही टॉपिक कवर हो जाएंगे, चाहे वो वर्बल हो चाहे नॉन वर्बल हो। और रीजनिंग के जो जितने भी टॉपिक हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सारे के सारे ही टॉपिक आपको लूसेंट की बुक में देखने को मिल जाएंगे। तो अगर अभी तक आपने रेलवे ग्रुप डी की प्रिपरेशन तैयारी की चालू नहीं की है तो आप इसकी प्रिपरेशन चालू कर दीजिए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। और अगर अब तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.